क्रूज टूरिजम की बात करें तो क्रूज टूरिजम को बड़ा देने के लिए क्या प्लान्स किये गए हैं और आगे फ्यूचर में कितने प्लान्स आप अगर देखेंगे तो क्रूज कोई एक न्या वैसा सब्द नहीं है कोई भी एक अच्छी फिसलिटी चुकि यहां पर जितने भी लोग आते हैं स्रदालों आते हैं टुरिस्ट आते हैं वो लोग कम से कम नौका शेयर इक पर अवश्य करते हैं इस पहले यहां पर नावे थी और कुछ बज़रे थे उनको हम लोग साथ लेकर ही आगे बढ़ रहे हैं और उसके साथ साथ जो अब नए जो लोग आ रहे हैं तो अभी पहले एक केवल प्राइवेट सेक्टर में एक क्रूज थी जिसको हम लोग ने लाइसन्स किया था उसके पश्चात एक हमारी टूरिजम वहां की एक बड़ी क्रूज आई जो भी वरतमार में अभी संचाल तो हम लोग एक को लांग डे टूरिजम के लिए उप्योग कर रहे हैं कि यहां से सुबह लोगों को लेके जाते हैं चुनार तक लेके जाते हैं चुनार से फिर घुमा कर उसको फिर वापिस साम तक उसको लेके आते हैं उसमें कई सारे फंक्शन भी हो रहे हैं लोग चोट इंकरेश करना चाहरें जिसके लिए हम लोग ने आपका असी में जो टंपरी जेटी लगी है आपका रविदास पार्क पे हमारी एक इल्लेंड वाटर वेस अथॉर्टी की जेटी लगी है तीन जेटी हम लोग एक जेटी हमारे सी एंजी स्टेशन पे और दो अन्य जेटी आपके कहीं करना चाहिए तो लोग जारा जारा लोग बाटर ट्रांस्पोर्ट को यूज करें जारा है जारा है लोग वाटर ट्रांसपोर्ट को यूज करें